Hello friends, welcome to Step Learning YouTube channel. आज हम लोग फिर से हम लोग क्या करेंगे कि जो वेलफेयर ऑफिसर है उसका जो क्वेश्चन पेपर है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। हमने क्या किया है कि एक से लेके एक से लेके फिफ्टी तक जो हमारा पार्ट वन है उसमें हम लोगों ने वीडियो का जो पार्ट वन है उसमें हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। तो आज हम लोग क्या करेंगे, फिफ्टी से लेके जो हंड्रेड तक वेलफेयर ऑफिसर का जो क्वेश्चन पेपर जो क्वेश्चन आए थे उनके बारे में डिस्कशन करेंगे, उन उनके जो आंसर हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे कि कौन सा राइट आंसर होता है बनता है। सो गाइस, हमारे पास सबसे पहले आता है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, किस देश को अगले तीन वर्षों के लिए संयुक्त राष्ट्र निकाय connection on migratory species C M S की अध्यक्षता मिली है? तो वो 51 का जो राइट आंसर है वो है बी, इंडिया को क्या मिली है, तीन साल के लिए इसकी अध्यक्षता मिली है। क्वेश्चन नंबर 52, निम्नलिखित में कौन से सैकथन भारत यूरोपीय संघ फ्लैगशिप कॉल के बारे में सही है? तो इनके बारे में हमें बताना है कि कौन से सही हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो सी, ये जो है ये ऊर्जा क्षेत्र से जुड़ा हुआ है। यह भारत स्मार्ट उपयोगिता सप्ताह 2020 में विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के सचिव और भारत में यूरोपीय संघ के राजदूत द्वारा नियुक्त किया से घोषित किया गया है। अब हमारे पास आता है क्वेश्चन नंबर 53, निम्नलिखित में कौन से कथन आपदा रोधी अपसंरचना के बारे में सही है? तो क्वेश्चन नंबर 53 का जो राइट आंसर है वो है सी, इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 54, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ के अनुसार किस दशक को स्वास्थ्य आयु का दशक से के नाम दिया गया है? तो इसका जो 54 का जो राइट आंसर है वो जो है बी, 2020 और 30 को। क्वेश्चन नंबर 55, किस देश के न्यायालय ने सरकार को एकल उपयोग प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगाने का आदेश दिया है? तो इसका जो राइट आंसर है वो 55 का वो है सी, बांग्लादेश की जो जो है उन्होंने कोर्ट ने उनको आदेश दिया है। क्वेश्चन नंबर 56, जो आता है फिजियोलॉजी या मेडिकल के लिए नोबेल पुरस्कार 2020 किस वायरस की खोज के लिए तीन वैज्ञानिकों को जो दिया गया है? तो इसका जो राइट आंसर है वो डी है, हेपेटाइटिस सी के लिए इनको ये नोबेल प्राइज दिया गया है 2000 मेडिसिन में। क्वेश्चन नंबर 57, दो समान और विपरीत बल एक दूसरे को रद्द करते हैं, हालांकि कार्रवाई और प्रतिक्रिया जो एक दूसरे के बराबर और विपरीत है एक दूसरे को रद्द नहीं करते हैं क्योंकि उस वे विभिन्न शरीर पर कार्य करते हैं, क्योंकि they are action different body. तो इसका जो राइट आंसर है वो है बी, इसका 57 का जो है राइट आंसर है। अब हमारे पास आता है क्वेश्चन नंबर 58, कोलाइडल घोल में बिखरे हुए चरण कणों, कणों द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन को उसके माध्यम से गुजरने के रूप से जाना जाता है। The scattering of a beam of light by the dispersed phase particle in a colloidal solution as it passes through it is known as, तो it is known as a Tyndall effect. इसका जो राइट आंसर है वो भी है बी है, बी है 58 का। 59, जब हम खाना पकाने की प्रक्रिया के दौरान सब्जियों में नमक डालते हैं तो सब्जियां क्या करती हैं, पानी छोड़ती हैं। तो ये किसके कारण ये पर, जो प्र, जो प्रक्रिया है, ये प्रो-, प्रोसेस जो होता है, मैकेनिज्म होता है, तो इसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? तो इसका जो राइट आंसर है 59 का वो है बी, एक्स, एक्स ऑस्मोसिस जो है ये इसके कारण ये होता है। अब आता है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 60, अनुवांशिक सामग्री का आदान प्रदान होता है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है B, sexual reproduction. Question number 61, what was civil disobedient movement? Civil disobedient movement जो क्या था, तो वो क्या था, सर, सरकार के कुछ कारणों, मांगों और आदेशों का पालन करने के लिए सक्रिय इनकार, active refusal to obey certain law demands and commands of a government. Next B इसका जो राइट आंसर है 61 का। क्वेश्चन नंबर 62, रामकृष्ण मिशन के बारे में निम्नलिखित में कौन सा जो कथन सही है? तो इसका जो फिर 62 का जो राइट आंसर है वो, वो बी है। इस मिशन का नाम भारतीय संत रामादास परमहंस के द्वारा नाम पर रखा गया है। इसकी स्थापना स्वामी विवेकानंद ने 1897 ईस्वी में की थी। तो जो थर्ड वाला है, यह चार यौगिक आदर्शों ज्ञान, भक्ति, कर्मों तथा उपभोगों का प्रचार करता है। तो इसका जो ये थर्ड वाला है ये इसका राइट आंसर नहीं है। Question number 63, East India company which was the following statement are correct. इनमें से जो स्टेटमेंट है वो कौन सी करेक्ट है 63 की? तो इसका जो राइट आंसर है जो है सी, ये दोनों ही स्टेटमेंट क्या है, ये करेक्ट हैं। द ईस्ट इंडिया कंपनी पहली बार भारत में शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए राज्य की जिम्मेदारी स्वीकार की, ठीक है। 1813 में चार्टर्ड एक्ट अधिनियम ईसाई ईसाई मिशनरियों को भारत में अपने धार्मिक विचारकों को फैलाने की अनुमति दी। तो ये दोनों क्या है, सही है, 63 के जो आंसर है। क्वेश्चन नंबर 64, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करें और उन्हें सही कल्पनानुक्रमिक क्रम से व्यवस्थित करें। तो इनको क्या करना है, सही जो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है उसमें लगाना है। तो इसका जो राइट आंसर है 64 का वो है डी। सबसे पहले क्या होता है, मुस्लिम लीग 1905 में क्या की जाती है, मुस्लिम लीग जो है बनती है। उसके बाद जो आता है जलियांवाला बाग 1919 में होता है, ठीक है। उसके बाद खिलाफत मूवमेंट होती है, फिर सविनय अवज्ञा सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो होती है वो स्टार्ट होती है। तो नेक्स्ट जो हमारे पास आता है क्वेश्चन नंबर 65, कांग्रेस के निम्नलिखित में किस सत्र में नया संविधान अपनाया गया था और एक कार्य समिति का जो गठन किया गया था? तो इसका जो राइट आंसर है वो है क्वेश्चन नंबर 65 का वो है बी, नागपुर सेशन 1920 में इसका गठन किया गया था। क्वेश्चन नंबर 66, निम्नलिखित में कौन भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम के बारे में गलत है? तो इनमें जो बताना है, इनमें से जो क्या गलत जो दिया गया है 66 में, तो इसमें जो है 66 का जो राइट जो इसमें जो गलत दिया गया है 66 में वो ए गलत दिया है। ब्रिटिश सम्राट ने कुछ समय के लिए बिल पर बिट्टो का, का अपना अधिकार बनाए रखा। तो जो इसका 66 का जो गलत दे रखा है वो है ए जो है गलत दे रखा है। नेक्स्ट जो हमारे पास आता है क्वेश्चन नंबर 67, निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? तो पहले क्या दिया, वॉरेन हेस्टिंग भारत के पहले गवर्नर जनरल थे, सही है। लॉर्ड कैनिंग भारत के पहले वॉइसराय, ये भी सही है। तो इसमें जो है 67 का जो राइट आंसर है वो है सी, दोनों ही कथन क्या है, सही है। अब हमारे पास आता है क्वेश्चन नंबर 68, 1902 में फ्रेजर कमीशन की नियुक्ति किसके लिए की गई थी? तो इस जो है ये क्या पुलिस रिफॉर्म के लिए क्या की गई थी, फ्रेजर जो है इसकी नियुक्ति की गई थी कमीशन की। अब आता है क्वेश्चन नंबर 69, पूर्ण स्वराज या पूर्ण स्वतंत्रता की मांग कांग्रेस कांग्रेस ने निम्नलिखित में से किस सत्र में की थी? तो इसका जो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर 69 का वो है डी, लाहौर सेशन 1929 में इसकी जो है मांग की गई थी। क्वेश्चन नंबर 70 आता है, निम्नलिखित में कौन सा अधिनियम लॉर्ड क्रॉस के अधिनियम के रूप में भी जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है B, Indian council act 1892। Question number 71, निम्नलिखित में से किस आंदोलन ने हिंदू धर्म और संस्कृति के खिलाफ एक विद्रोह विकसित किया था? तो इसका जो राइट आंसर है वो है सी, जो है जंग बंगाल मूवमेंट से ये विकसित हुआ था। क्वेश्चन नंबर 72, राजा राजमोहन राय ने एक ईश्वर की अवधारणा कहाँ से उधार ली थी? तो इसका जो राइट आंसर है 72 का वो है सी, इसने कहा, इन्होंने कहाँ से ली थी? राजा राममोहन राय ने उपनिषदों से ली थी। ब्रह्म समाज का विरोध करने के उद्देश्य से धर्म सभा स्थापित की थी। तो ये जो धर्म सभा थी ये स्थापित की थी राधाकांत देव ने। इसका जो 73 का जो राइट आंसर है वो है सी, 1829 में क्या किया गया था, इस सभा को क्या किया गया था, बनाया गया था। क्वेश्चन नंबर 74, निम्नलिखित में से किस अधिनियम विधवाओं के विवाह पर बैद लगाया था, बैद बनाया था, सॉरी। तो क्वेश्चन नंबर 74 का जो राइट आंसर है वो है ए जो है इसका राइट आंसर है। तो एक्ट नंबर जो है 15, अधिनियम 15 जो है इसके तहत ही इनको क्या बनाया गया था, वैध बनाया गया था, लीगल जो है बनाया गया था। क्वेश्चन नंबर 75, पनीनी, पाणिनि की अष्टाध्यायी किस पर आधारित थी? तो ये जो पाणिनि की जो बुक थी अष्टाध्यायी, ये किस पे थी? ये एक ग्रामर बेस्ड, तमिल ग्रामर की जो एक बुक थी। तो इसका जो राइट आंसर है 75 का वो है ए, ग्रामर। अब हमारे पास आता है क्वेश्चन नंबर 76 जो आता है the Dharma Sutra classify marriage into, जो धर्मा सूत्र है धर्म सूत्र विवाह को वर्गीकृत करते हैं। तो इसमें जो 8 प्रकार में इनको क्या किया जाता है, वर्गीकृत किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 77, जैन धर्मों के जो त्रिरत्न है, जो त्रिरत्न है वो इनमें से कौन सा नहीं है? तो जो राइट टू फूड इसका जो इनका जो है त्रिरत्न नहीं है। Right to faith, right to knowledge and right to conduct, ये क्या है, इनके तीन रत्न हैं जैनिज्म के।
Question number 78, बुलदीबाग एक पुरातात्विक अवशेष से जुड़े हुए हैं। तो जो 78 है उसका जो राइट आंसर है वो है पाटलिपुत्र। इसका जो राइट आंसर है 78 का वो है डी बीता। सॉरी, इसका जो हाँ इसका जो राइट आंसर है पाटलिपुत्रा, पाटलिपुत्रा से जो है जुड़े हुए हैं। क्वेश्चन नंबर 79, स्तूप वास्तुकला के सोपाता सोपानों का संकेत है। तो इसका जो राइट आंसर है 79 का वो है बी, स्टेयर्स जो है इनको बोला जाता था सोपानों। क्वेश्चन नंबर 80 जो आता है हमारे पास, देवघर के दशावतार मंदिर निम्नलिखित किससे संबंधित है? तो क्वेश्चन नंबर 80 का जो राइट आंसर है सी, गुप्ता पीरियड से ये क्या है, रिलेटेड है। संघीय शब्द लैटिन भाषा की शब्द फै जो है फेडुस से लिया गया है, तो इसका अर्थ है। तो 81 का जो सही आंसर है वो है कन्वेंट, नियम जो निगम जो है इसका राइट आंसर है, सी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 82, संविधान की 11वीं अनुसूची में से निम्नलिखित कौन सी कार्यात्मक वस्तुएं हैं? तो इसका जो राइट आंसर है वो है 82 का वो है सी। इसमें जो है हमारी पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम भी आता है, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज आती हैं और फिशरीज जो हैं इसमें आती हैं। बाकी ये जो फर्स्ट और फोर्थ इसमें नहीं आती हैं। क्वेश्चन नंबर 83, कौन सी संवैधानिक संशोधन बिल आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों को आरक्षण प्रदान करता है? तो इसका जो राइट आंसर है 124 जो है इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 84, भारत के पहले विधि अधिकारी के रूप में किसे जाना जाता है? फर्स्ट लॉ ऑफिसर किसको बोला जाता है? तो इसका जो 84 का जो राइट आंसर है we, attorney general of India को क्या बोला जाता है? फर्स्ट ऑफिसर लॉ ऑफिसर भी बोल, बोला जाता है इंडिया का। क्वेश्चन नंबर 85, संविधान जो है सेवेंटी फोर्थ जो है संशोधन अधिनियम 1993 का उल्लेख है। तो 74 जो अधिनियम है, अमेंडमेंट है, सेवेंटी फोर्थ जो अमेंडमेंट है उसमें जो है हमारी फंक्शन ऑफ द म्यूनिसिपालिटीज जो है इसके बारे में उल्लेख किया गया है। तो अगर हम लोग बात करें तो 73 में क्या किया गया है, पंचायती राज का क्या किया गया है, उल्लेख किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट जो आता है 86 सिक्स, पोटे, पॉकेट वीटो का प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है? तो पॉकेट वीटो का प्रयोग वो किसके द्वारा किया जाता है? प्रेसिडेंट के द्वारा किया जाता है। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया क्या करता है, पॉकेट वीटो का इस्तेमाल करता है।
अब हमारे पास आता है क्वेश्चन नंबर 87, भारत की पंचती-, पंचायती राज व्यवस्था को लाने के पीछे मुख्य उद्देश्य क्या था? तो इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो था decentralisation of the political power to the local bodies, स्थानीय नि-, निकायों को राजनीतिक शक्ति का विकेंद्रीकरण। क्वेश्चन नंबर 88, संसद के सदस्य की अयोग्यता के बारे में विवाद का फैसला करने के लिए कौन अधिकृत है? तो क्वेश्चन नंबर 88 का जो राइट आंसर है वो है बी, प्रेसिडेंट। अब आता है क्वेश्चन नंबर 89, राज्यों और केंद्र सरकार द्वारा दी जाने वाली सहायता में कौन सा अनुच्छेद अनुदान से संबंधित है? Which article deals with the grants in aid by the union government to the state government? तो इसका जो राइट आंसर है आर्टिकल 275 जो है, अनुच्छेद 275 इससे रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर 90, निम्नलिखित में कौन सा कथन लोकपाल या लोकायुक्त के बारे में सही है? तो पहला हमारे पास दे रखा है लोकपाल और लोकायुक्त शब्द का संयोजन डॉक्टर ए एल सिंघवी ने किया था, ये भी सही है। लोकपाल और लोकायुक्त बिना किसी संवैधानिक स्थिति के संवैधानिक निकाय हैं, ये भी सही है। एक लोकपाल का कार्य करते हुए कुछ सार्वजनिक अधिकारियों के खिलाफ और संबंधित मामलों के लिए भ्रष्टाचार के आरोपों में पूछताछ करते हैं, ये भी सही है। तो इसके जो लोका, लोकायुक्त या लोकपाल के जो रिलेटेड है ये डी है, इसका जो है आंसर 1 2 3 ये तीनों ही सही है, डी इसका आंसर है 90 का। अब हमारे पास आता है question what is a JAM trinity, तो ये क्या है? जो है जे, अ, जे ए ए एम जो है त्रिमूर्ति क्या है? तो इसका जो राइट आंसर है नाइन, 91 का वो है ए, जन धन आधार मोबाइल। अब आता है क्वेश्चन नंबर 92, भारत में थोक मूल्य, मूल्य सूचकांक में निम्नलिखित में से किस वस्तु के अधिकार पर किया जाता है? तो ये है फूड आइटम के आधार पर क्या किया जाता है, मैं जो है maximum weight of the wholesale price index जो है किया जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 93, ऊर्जा का उत्पादन परिवर्तन का उपयोग मुख्य चिंताएँ हैं। Production transformation and use of energy are the major worries in. Question number 93 जो है उसका जो राइट आंसर है वो है ए, ये किसका है, इंडस्ट्रियल एक्टिविटी के अंतर्गत आता है।
क्वेश्चन नंबर 94, निम्नलिखित में से कौन मुद्रास्फीति का सबसे अधिक लाभान्वित है? तो मुद्रास्फीति से जो सबसे ज़्यादा लाभान्वित है वो है हमारे कर्ज लेने वाले जो हैं ज़्यादा लाभ लेते हैं। अब आता है question number 95, Indian wages policy based on, तो इंडिया की जो वेजेस है वो किस पे बेस्ड है? तो इसका जो राइट आंसर है सी, कॉस्ट ऑफ लिविंग, जीवन स्तर की लागत जो है इस पे ये बेस्ड है। अब आता है कैप आठ किससे संबंधित है? तो 96 का जो राइट आंसर है ये है ए, ग्रामीण कल्याण कार्यक्रमों की सहायता और मूल्यांकन करना इनका जो है काम है। Question number 97, E A S stand for, E A S जो है क्या है? तो ये क्या है? एम्प्लॉयमेंट एश्योरेंस स्कीम। क्या बोला जाता है इसको? एम्प्लॉयमेंट एश्योरेंस स्कीम, रोजगार गारंटी योजना। 97 का जो बी है वो राइट आंसर है। अब हमारे पास आता है 98, निम्नलिखित में से छिपी हुई बेरोजगारी मुख्यतः सीमित है। जो छिपी हुई बेरोजगारी है वो मुख्यतः किस तक सीमित है? तो वो है कृषि क्षेत्र या ग्रामीण क्षेत्र। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ए, फर्स्ट और सेकंड। इसका 98 का जो राइट आंसर है वो है ए। छिपी हुई बेरोजगारी कौन सी होती है? ऐसी बेरोजगारी अनएम्प्लॉयमेंट जो मतलब कि हम काम तो कर रहे हैं बट वो जो है हमें दिखाई नहीं देती। फॉर एग्जाम्पल हम लोग क्या करते हैं, खेत में काम कर रहे हैं, ये खेत है तो इसमें क्या कर रहे हैं, दस बंदे जो काम कर रहे हैं, ठीक है। अब क्या हुआ, इसमें से जो है दो बंदे छोड़ के चले गए तो काम तो फिर भी हो रहा है, तो इसको क्या बोलते हैं, छिपी हुई बेरोजगारी इसको बोला जाता है। अब आता है क्वेश्चन नंबर 99, नव उद्घाटित हेल्पलाइन उद्यमी मित्र सहायता के लिए है। जो उद्यमी मित्र है वो किसकी सहायता के लिए है? तो ये जो है micro small and medium enterprise के लिए है। किसके लिए? एम एस एम ई के लिए ये है। किसके लिए? एम एस एम ई के लिए। तो ये फुल फॉर्म भी याद रखना क्या है एम एस एम ई की, micro small and medium enterprise. ये एग्जाम में पूछी जा सकती है, छोटे एग्जाम जो होते हैं उनमें ये एग्जाम मैक्स कई बार ये जो है एब्रीवेशन पूछ ली जाती हैं। नेक्स्ट जो आता है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 100, इनमें से कौन भारत की गरीबी का कारण नहीं है? तो इसमें जो है कौन सा जो है भारत की गरीबी का कारण नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर हंड्रेड का जो आंसर है वो है बी, भूमि का असमान वितरण जो है जो भारत की गरीबी का कारण नहीं है। सो गाइस ये जो क्वेश्चन थे वेलफेयर ऑफिसर जो एग्ज़ाम हुआ था एक नवंबर को, वो हम लोगों ने सभी जो हैं डिस्कस कर लिए हैं। तो गाइस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और bell icon को दबाना ना भूलें, जिससे कि हमारे चैनल की जो है रेगुलर अपडेट आपको मिलती रहे। So guys thank you for watching this video.